नमस्कार, जय हिंद। लर्निंग मंत्रा के ऑनलाइन पाठशाला में आपका स्वागत है। राज्य के तीसरे वीडियो में हमारा आज का पहला सवाल है, जिस राजनीतिक दार्शनिक ने सर्वप्रथम राजनीति शास्त्र में राज्य की अवधारणा को प्रस्तुत किया वह कौन था? आपके विकल्प हैं ए प्लेटो, बी अरस्तु, सी मैकियावली या डी हॉब्स। यहाँ पर आपका सही जवाब होगा विकल्प संख्या बी यानी कि अरस्तु। अरस्तु को प्रथम राजनैतिक वैज्ञानिक माना जाता है। अरस्तु ने ही सबसे पहले पाश्चात्य जगत में राज्य के सांगोपांग सिद्धांत का प्रतिपादन किया। उसने कहा कि राज्य एक स्वाभाविक संस्था है और वही संविधान सबसे अच्छा है जो सबसे अधिक स्थायी होता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 2, किस आधुनिक राजनीतिक विचारक ने सर्वप्रथम विश्व का ध्यान पुलिस राज्य की धारणा से कल्याणकारी राज्य की धारणा की ओर आकर्षित किया है? आपके विकल्प हैं कार्ल मार्क्स, बेंथम, रूसो और डी है लास्की। तो सही जवाब इसमें होगा विकल्प संख्या डी यानी कि लास्की। आधुनिक राजनीतिक विचारकों में से सर्वप्रथम लास्की का ध्यान पुलिस राज्य की ओर से हटाकर कल्याणकारी राज्य की ओर गया। लास्की ने समाजवाद के उद्देश्य और लोकतंत्र की प्रणाली को एक साथ मिलाने का समर्थन किया और राज्य के कल्याणकारी कार्यों को विशेष ध्यान दिया था। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 3, निम्नलिखित में से किस पुस्तक में कल्याणकारी राज्य यानी कि वेलफेयर स्टेट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया? Citizen and Churchman, Citizen above Churchman, Citizen and Churchman और सिटीजन not churchman. तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा विकल्प संख्या सी यानी कि सिटीजन एंड चर्चमैन। सिटीजन और churchman Roman Catholic archbishop Richard Temple की रचना है। कहने का मतलब है कि जो सिटीजन एंड चर्चमैन नाम की पुस्तक है वो Roman Catholic archbishop Richard Temple की रचना है। इसी में फादर रिचर्ड टेम्पल ने सबसे पहले वेलफेयर शब्दावली का प्रयोग किया था। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 4, राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते का सिद्धांत प्रतिपादित करता है। क्या करता है? विकल्प है राज्य बनने के पहले मनुष्य प्राकृतिक अवस्था में रहा करता था, बी है राज्य ईश्वर का प्रतिनिधि है, सी राज्य शक्ति का परिणाम है, या डी राज्य विकास की स्वाभाविक प्रक्रिया का परिणाम है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा विकल्प संख्या ए, राज्य बनने के पहले मनुष्य प्राकृतिक अवस्था में रहा करता था। विकल्प आपका ए सही होगा। सामान्य तौर पर सामाजिक संविदा के सभी विद्वानों ने राज्य के निर्माण की प्रक्रिया के पूर्व प्राकृतिक अवस्था, सामाजिक समझौता, नागरिक समाज की स्थापना और अंततः राजनीतिक समाज की स्थापना के चरणों का क्रमशः वर्णन किया है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 5, राज्य केवल पर विषयक क्रियाओं में हस्तक्षेप कर सकता है, यह किसने कहा? विकल्प हैं लॉक, स्पेंसर, TH green या JS मिल। तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा विकल्प संख्या डी यानी कि JS मिल। JS मिल ने व्यक्ति के कार्यों को दो भागों में बांटा था। पहले को उन्होंने कहा स्वविषयक और दूसरे को पर विषयक या पर संबंधी। पर संबंधी कार्य व्यक्तियों के वे कार्य हैं जिनसे समाज और अन्य संबंधी प्रभावित होते हैं। JS मिल ऐसे कार्यों में राज्य द्वारा हस्तक्षेप को मानता है क्योंकि ऐसा नहीं करने पर व्यक्ति की स्वतंत्रता का हनन हो जाता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 6, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के कार्यों का उदारवादी सिद्धांत है? विकल्प आपके हैं ए उपयोगितावाद, बी है श्रमिक संघवाद, सी श्रेणी समाजवाद और डी है फांसीवाद। आपके विकल्प होंगे ए यानी कि उपयोगितावाद। उपयोगितावाद राज्य के कार्यों के उदारवादी सिद्धांत के अंतर्गत आता है जो नकारात्मक उदारवाद का एक भाग है। नकारात्मक उदारवाद जो है वो अहस्तक्षेप की नीति का समर्थन करता है और उपयोगितावाद जो है वो अधिकतम लोगों के अधिकतम सुख की बात करता है और इस विचारधारा से संबंध है बेंथम का। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 7, राज्य की उत्पत्ति के संबंध में उदारवाद की सहमति है दैवीय सिद्धांत से, शक्ति सिद्धांत से, स्वाभाविक उद्भव संबंधी यूनानी सिद्धांत से या फिर डी है सामाजिक अनुबंध सिद्धांत से। तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब हो जाएगा वो होगा विकल्प संख्या डी यानी कि सामाजिक अनुबंध सिद्धांत से। तो राज्य की उत्पत्ति के संबंध में उदारवाद किस सिद्धांत को सहमति प्रदान करता है? तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? सामाजिक अनुबंध सिद्धांत यानी कि सामाजिक समझौता सिद्धांत।
उदारवादी विचारक राज्य को ऐसी संस्था मानते हैं जिसे सभी मनुष्यों या उनके समूहों ने मिलकर अपने हित और अपने लाभ के लिए बनाया है। सामाजिक अनुबंध का सिद्धांत राज्य की उत्पत्ति के बारे में एक ऐसी परिकल्पना को व्यक्त करता है। सामाजिक समझौते के समर्थन में अगर देखें तो हॉब्स, लॉक और रूसो ये तीन प्रमुख ऐसे विचारक हैं जो राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक अनुबंध सिद्धांत या सामाजिक समझौता सिद्धांत को अपनी मान्यता देते हैं और सामाजिक अनुबंध सिद्धांत का जो संबंध है वो है उदारवाद से। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 8, निम्नलिखित में से किसने राज्यों का वर्गीकरण गणतंत्र, कुलीन तंत्र और राजतंत्र में किया है? विकल्प आपके हैं हॉब्स, मैकियावली, बोंदा या फिर मॉन्टेस्क्यू। सही जवाब इसमें होगा विकल्प डी आपका मॉन्टेस्क्यू। मॉन्टेस्क्यू ने राज्यों का वर्गीकरण किया था। एक था गणतंत्र, दूसरा राजतंत्र, तीसरा कुलीन तंत्र। लोकतंत्र के पीछे जनसेवा की भावना रहती है। कुलीन तंत्र का आधार संयम का सिद्धांत है और राजतंत्र शासन का आधार सम्मान होता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 9, राज्य की प्रकृति और उसके कार्यों की उदारवादी अवधारणा को सर्वाधिक सुस्पष्ट रूप से प्रस्तुत करने वाला विचारक कौन है? विकल्प आपके हैं जॉन लॉक, बेंथम, मॉन्टेस्क्यू और अरस्तु। विकल्प आपका सही होगा ए जॉन लॉक, यानी कि राज्य की प्रकृति और उसके कार्यों की उदारवादी अवधारणा को सर्वाधिक सुस्पष्ट रूप से व्याख्या करता है जॉन लॉक। जॉन लॉक जो है आपको पता है कि इसको उदारवाद का जनक या उदारवाद का पिता लॉक को कहते हैं। वह पहला ऐसा विचारक था जिसने जीवन, स्वतंत्रता, संपत्ति के अधिकार को प्राकृतिक अधिकार मानते हुए ये तर्क दिया कि सरकार की स्थापना इन्हीं अधिकारों की रक्षा करने के लिए हुई है। अगर वह अपना उत्तरदायित्व नहीं पूरा कर पाती तो नागरिकों को अपनी सरकार के विरुद्ध क्रांति करने का भी अधिकार है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 10, निम्नलिखित में से किसने राज्य के कार्यों के संबंध में बाधाओं को बाधित करना कहा? विकल्प आपके हैं A Bosanquet, B J S Mill, C Spencer और डी है TH green. तो सही जवाब होगा TH green, विकल्प संख्या डी। ग्रीन की मान्यता है कि राज्य का उद्देश्य व्यक्ति का नैतिक विकास है। वो चाहता है कि राज्य व्यक्ति को वह कार्य करने दे जो कार्य करने के योग्य हैं और इनके करने में जहां वह बाधाओं के कारण असमर्थ हो तो उन बाधाओं को दूर करे। यानी कि राज्य के कार्यों के संबंध में बाधाओं को बाधित करना है, यानी कि राज्य का कार्य बाधाओं को बाधित करना है, ये मानना है TH green का।
अगले सवाल में आपको दो सूचियां दी गई हैं, एक तरफ आपको स्टेटमेंट है और दूसरी तरफ आपको विचारकों के नाम हैं। तो राज्य एक पूर्ण समुदाय है, तो राज्य एक पूर्ण समुदाय माना है अरस्तु ने, यानी कि ए में आपका 1 मैच होगा। इसके बाद है राज्य मानव अवयवी का ही प्रतिरूप है, तो इसका जो मिलान होगा वो हो जाएगा आपका ब्लंटसली से, यानी कि 2 में आपको 3 मैच करवाना है। इसके बाद राज्य मानव स्वभाव के सार्वभौमिक सिद्धांत की अनुक्रमिक उपलब्धि है, तो ये हो जाता है बर्गेस का, यानी सी में आपको 4 मिलाना है। और उसके बाद राज्य परिवारों और उनके सामूहिक संघर्षों, सामूहिक कार्यों का संघ है, ये कहा है बोंदा ने। तो इस तरह से आप मैच करवा के कूट से अपना सही आंसर दे सकते हैं और इसमें आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा विकल्प संख्या, यहाँ पर विकल्प आपको पूरी तरह से सही नहीं मिलेंगे, तो जो यहाँ पर मैच करवाया गया है उसके आधार पर आप आंसर लगा सकते हैं। आंसर की अगर हम लोग बात कर लें तो इसमें आपका सही हो जाएगा ए में 1 सही हो जाएगा, बी में आपका 3 सही हो जाएगा, सी में 4 सही होगा और डी में 2 सही हो जाएगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 12, राज्य शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? आपके विकल्प हैं ए प्लेटो, बी अरस्तु, सी गार्नर, डी मैकियावली। सही जवाब होगा मैकियावली, विकल्प संख्या डी। राजनीतिक दर्शन के इतिहास में राज्य शब्द के पर्याय यानी कि स्टेट की व्युत्पत्ति जो है वो ग्रीक शब्द स्टेटो से हुई, जिसका सर्वप्रथम प्रयोग मैकियावली ने अपनी पुस्तक the Prince में किया। इसके पहले यूनानी दार्शनिक अरस्तु ने राज्य के अर्थ को व्यक्त करने के लिए नगर राज्य का प्रयोग किया था। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 13, निम्नलिखित में से कौन कल्याणकारी राज्य से मेल नहीं खाता है? यहाँ पर ध्यान रखेंगे कौन मेल नहीं खाता है। तो इसमें आपको विकल्प दिए गए हैं ए सभी नागरिकों के लिए संतोषजनक जीवन स्तर, बी है कमजोर वर्गों जैसे बूढ़ों के लोगों का संरक्षण, सी है निःशुल्क और स्वास्थ्य संबंधी सहायता और डी है निजी संपत्ति के अधिकारों की समाप्ति। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा डी वाला विकल्प, यानी कि निजी संपत्ति के अधिकारों की समाप्ति। कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य अपने सदस्यों के सामान्य हितों को बढ़ावा देना है, न कि निजी संपत्ति का उन्मूलन करना है। इसका उद्देश्य 5 बड़ी बुराइयों का अंत करना है और वो कौन से हैं? एक है अभाव, रोग, अज्ञान, दरिद्रता और बेकारी।
कल्याणकारी राज्य यह प्रयास अवश्य करता है कि नागरिकों को अभाव के कारण या असहाय अवस्था में जीवन या स्वास्थ्य से हाथ न धोना पड़े, लेकिन वह आर्थिक विषमताओं को जड़ से मिटा देने की कोशिश नहीं करता। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 14, राज्य का कौन सा कार्य सकारात्मक उदारवाद से संबंधित है? तो राज्य के कार्य आपको बताने हैं जो सकारात्मक उदारवाद से संबंधित हों। आपके विकल्प हैं संपत्ति की सुरक्षा, रोगों से रक्षा, राज्य और व्यक्ति की सुरक्षा, समाज कल्याण की अभिवृद्धि। आपका विकल्प होगा समाज कल्याण की अभिवृद्धि करना, विकल्प संख्या डी। राज्य का कौन सा कार्य सकारात्मक उदारवाद से संबंधित है? तो सकारात्मक उदारवाद से संबंधित राज्य का जो कार्य है वो है समाज कल्याण की अभिवृद्धि। सकारात्मक उदारवाद समाज हितकारी राज्य चाहते हैं। ये जन कल्याण के नाम पर राज्य की गतिविधि के क्षेत्र में वृद्धि की कामना करते हैं। इसी कारण वे कल्याणकारी राज्य के पक्ष का कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, संकल्प शक्ति का नहीं राज्य का आधार है। इसका मतलब क्या होता है? संकल्प शक्ति का नहीं बल्कि राज्य का आधार है, इसका अर्थ आपको बतलाना है। विकल्प आपके सामने है, मनुष्यों की इच्छाओं से राज्य का सृजन हुआ है, राज्य शक्तिशाली मनुष्य की इच्छा की उत्पत्ति है, सी है नैतिक और राजनीतिक दायित्व का एक ही स्रोत है, और डी है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही जवाब आपका होगा विकल्प संख्या ए, यानी कि मनुष्यों की इच्छाओं से राज्य का सृजन हुआ है। टीएच ग्रीन कहता है संकल्प न कि शक्ति राज्य का आधार है, यानी कि राज्य का आधार संकल्प है। इसका निहितार्थ जो है कि मानव चेतना स्वतंत्रता के परिवेश में उन आग्रहों को स्वयं सिद्ध मानती है जो समाज की मान्यता पाने के बाद अधिकारों का रूप प्राप्त कर लेते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 16, एक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को पहली बार स्पष्ट किया गया बालफोर घोषणाओं में, ब्रेवरीज प्रतिवेदन में, न्यू डील नीति में या भारतीय संविधान में समाविष्ट राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। आपका सही जवाब होगा विकल्प संख्या बी, यानी कि ब्रेवरीज प्रतिवेदन में। कल्याणकारी राज्य की अवधारणा की पहली बार स्पष्टता लॉर्ड विलियम ब्रेवरीज की रिपोर्ट से मिली, जिसमें 5 बड़ी बुराइयों बीमारी, बेरोजगारी, अज्ञानता, भुखमरी और आश्रयाभाव में उन्मूलन के राज्य की सकारात्मक भूमिका की कामना की गई। लॉर्ड एटली की श्रम सरकार ने ब्रेवरीज रिपोर्ट की सिफारिशों को लागू किया, इसीलिए ब्रिटेन को कल्याणकारी राज्य का घर होने का श्रेय मिलता है। यहाँ पर आपको एक बात कहना चाहूँगा कि जितने भी क्वेश्चंस अब रिपीट हो रहे हैं, क्योंकि ये राज्य से संबंधित तीसरा पार्ट है, तो अब अधिकांश सवाल आपको रिपीट भी मिल रहे होंगे और उन सवालों का जवाब आप बहुत जल्दी से देने की कोशिश करेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि हमारा इससे कुछ फ़ायदा हो रहा है या नहीं। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 17 है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत राज्य के कार्यों को निम्न विषयों तक सीमित करता है? व्यक्ति की बाह्य आक्रमण एवं आंतरिक उपद्रवों से रक्षा, संपत्ति की लूट और क्षति से रक्षा, और तीसरा है व्यक्ति की धोखेपूर्ण समझौते और समझौतों के उल्लंघन से रक्षा। ये किस विचारधारा को मानता है? तो इसमें आपको जो विकल्प दिए गए हैं वो है उपयोगितावाद, उदारवाद, लोकतांत्रिक समाजवाद या फिर फांसीवाद। तो सही जवाब आपका होगा इसमें उदारवाद। विकल्प संख्या यहाँ पर बी वाला आपका सही होगा। उदारवादी व्यक्तिगत स्वतंत्रता और राज्य की सत्ता को परस्पर विरोधी मानते हैं। ऐसे में इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि सर्वोत्तम राज्य वो है जो न्यूनतम काम करे, और इस विचारधारा के समर्थक राज्य को विदेशी आक्रमण से रक्षा करने, देश के भीतर शांति और सुरक्षा बनाए रखने तथा कानून और न्याय की व्यवस्था स्थापित करने के कार्य ही सौंपना चाहते हैं, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 18, जिसमें आपको दो सूचियां दी गई हैं, एक तरफ विचारकों के नाम और दूसरी तरफ सिद्धांत दिए गए हैं। सिद्धांतों के साथ आपको मैच करवाना है। तो हॉब्स जो है वो सामाजिक अनुबंध सिद्धांत से संबंधित है, तो ए का आप 4 लगाएंगे। इसके बाद ओपेनहाइमर है, तो ओपेनहाइमर जो है वो शक्ति सिद्धांत से संबंधित है, तो इसका मतलब है बी में आप 3 लगाएंगे। इसके बाद सर हेनरी मैन है, तो हेनरी मैन पैतृक सिद्धांत से संबंधित है, यानी कि पितृसत्तात्मक सिद्धांत से, तो सी का आप 1 लगाएंगे। और इसके बाद एक बचता है जिसमें जेम्स प्रथम दैवीय उत्पत्ति के सिद्धांत, यानी डी में आप 2 लगाएंगे। तो इस तरह से जो आपका सही जवाब होगा 4 3 1 2 आपका सही हो जाएगा। 4 3 1 2 यानी कि विकल्प आपका इसमें सी वाला सही होगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 19, राज्य की उत्पत्ति के पितृ प्रधान सिद्धांत का समर्थन निम्नलिखित में से कौन करता है? अब आपका इसमें सही जवाब लास्ट वाले क्वेश्चन में ही मिला था, जिसमें सही आंसर हो जाएगा आपका विकल्प बी हेनरी मैन।
हेनरी मैन ने पितृसत्तात्मक सिद्धांत का समर्थन किया है, जबकि मैकलेनन, मॉर्गन और जेम्स ने मातृ प्रधान सिद्धांत को समर्थन दिया है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 20, इंग्लैंड में लॉर्ड बेवर प्रतिवेदन में जिस राज्य की अवधारणा को प्रकट किया गया वह कौन सा राज्य था? उदारवादी राज्य, पंथ निरपेक्ष राज्य, समाजवादी राज्य या फिर कल्याणकारी राज्य? तो आपका सही जवाब होगा कल्याणकारी राज्य, विकल्प संख्या डी। इंग्लैंड में लॉर्ड ब्रेवरीज ने अपने प्रतिवेदन में कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को स्पष्ट किया। उसने यह बतलाने की भरपूर कोशिश किया कि राज्य के कल्याण के लिए भुखमरी, अज्ञानता, निर्धनता, बेरोजगारी, बीमारी इत्यादि समस्याओं को समाप्त किया जाए और इसके लिए प्रबल शब्दों में सिफारिश की, जिसे राज्य की इटली सरकार ने लागू करने के लिए अनेक प्रयास किए। इसी कारण ब्रिटेन को कल्याणकारी राज्य की जन्मभूमि भी कहा जाता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 21, मैकाइवर का कथन है कि राज्य की उत्पत्ति के मुख्य तत्व हैं सगोत्रता, धर्म, आर्थिक तत्व, अंतर्राष्ट्रीयवाद। तो यहाँ पर आपका सही जवाब बताना है। तो कौन सा इसमें सही जवाब हो जाएगा? तो विकल्प संख्या यहाँ पर ए सही होगा, 1, 2 और 3, यानी कि अंतर्राष्ट्रीयवाद जो है वो मैकाइवर के कथन में राज्य की उत्पत्ति के मुख्य तत्वों में शामिल नहीं होता। अब बात कर लें अगर कि मैकाइवर के अनुसार ऐतिहासिक प्रमाणों के आधार पर राज्य के विकास के मुख्य चरण कौन कौन से हैं, तो वो हैं स्वजन समूह, उसके बाद है आर्थिक तत्व, फिर धर्म, शक्ति और उसके बाद है नागरिकता। तो इसमें अंतर्राष्ट्रीयवाद का कोई भी उल्लेख नहीं मिलता। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 22, राज्य का विकास हुआ है निर्माण नहीं, यह कथन किसका है? गार्नर का, TH green का, पी फर्गिस का, स्पेंसर का। तो यहाँ पर आपका सही जवाब जो होगा वो होगा विकल्प संख्या ए, गार्नर का। गार्नर ने कहा कि राज्य न तो ईश्वर की सृष्टि है और न उच्च कोटि के शारीरिक बल का परिणाम, न ही किसी प्रस्ताव या समझौते की कृति है और न ही परिवार का विस्तृत रूप। यह क्रमिक विकास से उदित एक ऐतिहासिक संस्था है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 23, जिसमें आपको दो सूचियां दिया गया है। एक तरफ आपको स्टेटमेंट है और दूसरी तरफ आपको विचारकों के नाम दिए गए हैं। तो राज्य व्यक्ति का बृहद रूप है, ये कहा था प्लेटो ने। तो राज्य व्यक्ति का बृहद रूप है, ये कहा था प्लेटो ने। तो ए का आप 4 लगाएंगे, 3 लगाएंगे।
ए में 3 आपका सही होगा। इसके बाद व्यक्ति जो राज्य की उपेक्षा करने का अधिकार है, राज्य वह संसार है जिसे आत्मा ने स्वयं अपने लिए बनाया है। तो इसमें व्यक्ति को राज्य की उपेक्षा करने का अधिकार देता है स्पेंसर, यानी कि बी में आपका 4 सही होगा। इसके बाद राज्य वह संसार है जिसे आत्मा ने स्वयं अपने लिए बनाया है, तो ये कथन है हीगल का, यानी कि सी में आपको 2 लगाना है। इसके बाद वह जो राज्य का सदस्य नहीं है या सदस्य होने के लिए योग्य नहीं है, वह या तो देवता है या तो पशु है। यह स्टेटमेंट जो है वो है अरस्तु का, यानी कि डी में आप 1 लगाएंगे। तो इस तरह से 3 4 2 1 आपका सही जवाब हो जाएगा, यानी कि विकल्प संख्या इसमें ए वाला सही होगा, 3 4 2 1। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 24, राज्य का प्रभावकारी कार्यक्षेत्र आवश्यक रूप से बाधाओं को दूर करना प्रतीत होता है। उपर्युक्त कथन का संबंध है किस विचारधारा से? उपयोगितावाद से, उदारवाद से, लोक कल्याणकारी राज्य से या फिर समाजवाद से? सही जवाब होगा लोक कल्याणकारी राज्य से, यानी कि विकल्प संख्या ए आपका सही हो जाएगा। टीएच ग्रीन ने राज्य का कार्य बाधाओं को बाधित करना माना है। टीएच ग्रीन ने राज्य के हस्तक्षेप के लिए पर्याप्त कार्यक्षेत्र का संकेत दिया। उसने सामाजिक सुधार के कार्यों का केवल व्यवहारिक स्तर पर ही समर्थन नहीं किया, बल्कि उनको राज्य के अनिवार्य कार्यों में माना। उनके अनुसार व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए सामाजिक भलाई आवश्यक है और यही विचार 20वीं शताब्दी में कल्याणकारी राज्य का आधार बना, जिसका स्पष्टीकरण लास्की और मैकाइवर की अनेक रचनाओं में मिल जाता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 25, राज्य की उत्पत्ति का सामाजिक अनुबंध सिद्धांत मानता है कि व्यक्ति और राज्य का संबंध नैसर्गिक है, सावयवी है, ऐच्छिक है या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो आपका सही जवाब इसमें होगा कि ऐच्छिक है, यानी कि राज्य की उत्पत्ति का जो सामाजिक अनुबंध सिद्धांत है वो मानता है कि व्यक्ति और राज्य का संबंध ऐच्छिक है, यानी कि इच्छाओं पर निर्भर करता है। प्लेटो और अरस्तु आदर्शवादी राज्य को नैसर्गिक मानते हैं, आदर्शवादी राज्य को सावयवी भी मानते हैं। इसके विपरीत समाज के संविदा सिद्धांत के प्रत्येक चिंतक के अनुसार व्यक्तियों ने ऐच्छिक समझौता किया है, यानी खुद की इच्छा से समझौता किया है।
अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 26, राज्य आर्थिक स्वायत्तता की मांग कर रहे हैं व्यवस्थापन के क्षेत्र में, प्रशासनिक क्षेत्र में, वित्तीय क्षेत्र में या फिर उपर्युक्त सभी में। तो सही जवाब होगा वित्तीय क्षेत्र में, यानी कि विकल्प संख्या आपका सी सही होगा। राज्य अधिक स्वायत्तता की मांग वित्तीय क्षेत्र में करते हैं। आपको मालूम भी होगा कि अधिकांश वित्तीय अधिकार संघ के पास हैं और राज्यों को हमेशा संघ के ऊपर निर्भर रहना पड़ता है, जिससे राज्यों की स्वायत्तता बहुत सीमित हो जाती है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 27, राज्य के विकास के संदर्भ में निम्नलिखित पदों का सही क्रम नीचे दिए गए कूट से आपको करना है। तो यहाँ पर आपको न्याय दिया है, व्यवस्था, सुरक्षा, कल्याण, ये आपको पद दिए गए हैं और इसमें आपको सही क्रम बताना है। अब आपको कूट की सहायता से जो आपका इसमें सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा बी, यानी कि 3 2 1 4, 3 2 1 4 आपका सही क्रम होगा। अब राज्य के विकास का सही क्रम देखें तो सुरक्षा, व्यवस्था, न्याय और कल्याण होता है। सुरक्षा, आक्रमण और सहज न्याय के कार्यों के अलावा उनका मुख्य उद्देश्य थोड़े से शक्तिशाली लोगों की सत्ता और विशेषाधिकारों की रक्षा करना होता है। क्वेश्चन नंबर 28 में दो सूचियां दी गई हैं। सूची 1 और 2 को आपको मैच करवाना है। एक तरफ स्टेटमेंट है और दूसरी तरफ विचारकों के नाम हैं। इस पूरे क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ लें और उसके बाद जो आपका सही आंसर होगा वो होना चाहिए विकल्प संख्या सी, यानी कि 2 3 4 1 आपका सही जवाब इसमें हो जाएगा। एक बार इस पे ध्यान दे लीजिए कि राज्य एक वर्ग पर दूसरे वर्ग का आधिपत्य बनाए रखने की संस्था है, ये कहा था कार्ल मार्क्स ने। इसके बाद राज्य धनी वर्ग द्वारा गरीब वर्ग का उत्पीड़न का यंत्र है, ये कहा था ओपेनहाइमर ने। राज्य पारस्परिक भरोसे के लिए सुरक्षा संबंधी एक ज्वाइंट स्टॉक कंपनी है, ये कहा था स्पेंसर ने। और राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का आगमन है, ये कहा था हीगल ने। तो आंसर आपका इसमें सी वाला सही होगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 29, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य कल्याणकारी राज्य को नहीं करना चाहिए? तो आपके जो विकल्प दिए गए हैं, नागरिकों के धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप, आर्थिक विधियों पर नियंत्रण, विदेशी आक्रमणों से नागरिकों की रक्षा या राज्य में शांति बनाए रखना। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या ए, यानी कि नागरिकों के धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए अगर कोई लोक कल्याणकारी राज्य है तो।
विदेशी आक्रमणों से राज्य की रक्षा और शांति बनाए रखना तो राज्य का प्रमुख कार्य है ही, लेकिन कल्याणकारी राज्य के अंतर्गत समाज के कल्याण के लिए राज्य व्यक्तियों की आर्थिक गतिविधियों को नियंत्रित करता है, लेकिन नागरिकों के धार्मिक मामलों में राज्य का कोई हस्तक्षेप नहीं होता। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 30, राज्य के विकास के संदर्भ में निम्नलिखित पदों का सही क्रम आपको बताना है। ये सवाल कई बार रिपीट हो रहा है तो इसलिए इसको आंसर आप खुद दे सकते हैं। सबसे पहले क्या आ जाएगा इसमें? नगर राज्य, उसके बाद समाज राज्य, फिर राज्य समाज और अंत में आता है राष्ट्र राज्य। तो इसका जो सही जवाब होगा कूट में आपका आंसर हो जाएगा बी, 1 3 4 2, 1 3 4 2 आपका सही क्रम होगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 31, किसने परिभाषित किया है कि संप्रभुता ऐसी सर्वोच्च सत्ता है जो अन्य किसी सांसारिक सत्ता से स्वतंत्र है? विकल्प आपको दिए गए हैं केल्सन, विलोबी, ओपेनहाइम और बेंथम। तो सही जवाब इसमें होगा विकल्प संख्या सी, ओपेनहाइम। ओपेनहाइम ने कहा था प्रभुसत्ता सर्वोच्च प्राधिकार है, यह ऐसा प्राधिकार है जो हर भौतिक प्राधिकार से स्वतंत्र या उसके ऊपर है। विलोबी के अनुसार प्रभुसत्ता राज्य की सर्वोच्च इच्छा है। केल्सन ने कहा कि अपने मौलिक और एकमात्र स्पष्टाभाव में प्रभुसत्ता का आशय सर्वोच्च प्राधिकार से होता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 32, राज्य के उद्भव के विषय में मार्क्सवादी चिंतन का मानना है कि राज्य संपत्तिशाली वर्ग द्वारा अपने हित रक्षण के लिए बनाई गई संस्था है, या राज्य एक ऐतिहासिक, प्राकृतिक और धीरे धीरे विकसित होने वाली संस्था है, राज्य दैवीय शक्ति का वरदान है, या राज्य द्वारा सोच समझकर बनाई गई, या राज्य जो है वो व्यक्ति द्वारा सोच समझकर बनाई गई एक संस्था है। तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा ए, यानी कि राज्य संपत्तिशाली वर्ग द्वारा अपने हित रक्षण के लिए बनाई गई एक संस्था है, ये कहता है मार्क्सवादी विचारधारा। आंसर इसमें हो जाएगा ए। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 33, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही रूप में संबद्ध नहीं है? सर हेनरी मैन राज्य की उत्पत्ति का ऐतिहासिक सिद्धांत सही है। हॉब्स कहता है कि राज्य की उत्पत्ति का समझौतावादी सिद्धांत इससे संबंधित है, बिल्कुल। राज्य की उत्पत्ति का शक्ति सिद्धांत ओपेनहाइम है और राज्य की उत्पत्ति का दैवी सिद्धांत इससे ऑस्टिन संबंधित है या नहीं, तो राज्य की उत्पत्ति के दैवी सिद्धांत से ऑस्टिन का संबंध नहीं है, इससे जेम्स प्रथम का संबंध होता है।
अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 34, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राचीन भारत में राज्य का कार्य नहीं था? तो प्राचीन भारत में राज्य का कार्य नहीं था क्या? राज्य विधि, नैतिकता और धर्म का रक्षक और उन्हें लागू करने वाला था। वैदिक काल में राज्य नागरिकों की बाहरी आक्रमण से रक्षा करता था। यह आंतरिक व्यवस्था की स्थापना परंपरागत नियमों को लागू करके करता था, या राज्य हस्तक्षेप की नीति का अनुसरण करता था, या राज्य जनता को सर्वव्यापक और सर्वगुण संपन्न मानने के लिए तैयार थी। आंसर आपका होगा इसमें विकल्प संख्या सी, यानी राज्य अहस्तक्षेप की नीति का अनुसरण करता था। तो ये आपका इसमें प्राचीन भारत में राज्य का कार्य नहीं था। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 35, निम्नलिखित में से किसने राज्य के एक सिद्धांत की अपेक्षा राज्य की सुरक्षा का सिद्धांत प्रतिपादित किया? आपके विकल्प हैं A Machiavelli, B Bonda, C Hegel और डी TH green. तो सही जवाब इसमें होगा ए मैकियावली। मैकियावली का चिंतन राज्य सिद्धांत नहीं बल्कि राज्य सुरक्षा का सिद्धांत है। मैकियावली का संपूर्ण राजनीतिक चिंतन राज्य सिद्धांत के प्रतिपादन से नहीं बल्कि राज्य सुरक्षा और राज्य संचालन की कला से संबंधित है। मैकियावली का उद्देश्य व्यवहारिक दृष्टि से ऐसे सिद्धांतों का प्रतिपादन करना है जिन्हें व्यवहार में लाकर एक शासक अपने राज्य की सुरक्षा और शासन का सफल संचालन कर सकता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 36, शक्ति अभिजन के सिद्धांत का समर्थन किसने किया है? सार्टोरी, परेटो, बर्नहम या सी राइट मिल्स। आपका सही जवाब इसमें होगा डी, सी राइट मिल्स ने। अभिजन के लेखक सी राइट मिल्स ने शासक वर्ग शब्द को उचित न मानकर उनके स्थान पर शक्ति अभिजन शब्द का प्रयोग किया है। तो ध्यान रखिएगा, शासक वर्ग के स्थान पर शक्ति अभिजन यानी कि पावर इलाइट शब्द का प्रयोग किया है। वह शक्ति शब्द में आर्थिक, राजनीतिक और सैनिक धारणाओं को मिलाकर शक्ति अभिजन शब्द को बनाते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 37, निम्नलिखित में से किसने राज्य उत्पत्ति के शक्ति सिद्धांत का समर्थन किया है? आंसर आपका होगा विकल्प संख्या सी, ओपेनहाइमर। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 38, सामाजिक संविदा सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक सत्य है? राज्य एक जीवित सत्य है, राज्य एक उपकरण है, राज्य एक वर्ग है या सभी? तो सामाजिक संविदा सिद्धांत के अनुसार राज्य एक उपकरण होता है।
सामाजिक अनुबंध या सामाजिक समझौते का सिद्धांत राज्य की उत्पत्ति के बारे में एक ऐसी परिकल्पना को व्यक्त करता है जिसमें उदारवाद की मान्यताओं की पुष्टि हो जाती है। इसके अनुसार राज्य किसी वर्ग का हथियार नहीं है और ये राज्य को एक साधन के रूप में मानते हैं। क्वेश्चन नंबर 39 में है, वैज्ञानिक पद्धति का संबंध है समाजवादियों से, व्यवहारवादियों से, मार्क्सवादियों से या फिर व्यक्तिवादियों से। तो सही जवाब इसमें हो जाएगा व्यवहारवादियों से, यानी कि विकल्प संख्या बी आपका सही होगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 40, निम्नलिखित में से किसे सामाजिक अनुबंध की संभावना के रूप में उद्धृत किया जाता है? ट्रिटी ऑफ वेस्टफालिया, मेफ्लावर समझौता, पेरिस समझौता या उपर्युक्त सभी। तो आपका इसमें जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा विकल्प संख्या आपका बी सही होगा, मेफ्लावर समझौता। इसमें आपको बता दें कि जो मेफ्लावर समझौता है वो 11 नवंबर 1620 को जहाज से अमेरिका जाने वाले 101 लोगों ने समझौता किया था, जिसमें उन्होंने ईश्वर को साक्षी मानकर और एक दूसरे की उपस्थिति में संकल्प लेकर अधिक अच्छे व्यवस्थापन और संरक्षण के लिए एकत्रित होकर अपने लिए एकता के सूत्र में बांधा और राजनीति समुदाय का गठन किया था। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 41, निम्नलिखित में से किसने इंग्लैंड के 1642 ईस्वी के गृह युद्ध की भर्त्सना यानी कि आलोचना किया था? हॉब्स, लॉक, रूसो या सभी? तो आंसर आपका हो जाएगा इसमें हॉब्स, यानी कि विकल्प संख्या ए। इंग्लैंड में इन निरंकुश राजतंत्र का समर्थक और विरोधी दोनों प्रकार की विचारधाराओं में तीव्र संघर्ष हो रहा था और अंततः 1639 ईस्वी में इंग्लैंड में गृह युद्ध भड़क उठा। इस गृह युद्ध के कारण जनजीवन असुरक्षित हो गया। हॉब्स ने अपने समय की असुरक्षा और अराजकता की इन भावनाओं के दमन के लिए एक सर्वशक्तिशाली और निरंकुश राजतंत्र का प्रबल समर्थन किया। लॉक 1688 ईस्वी की शानदार क्रांति को न्यायसंगत ठहराया। रूसो का इतिहास के घटनाचक्र से कोई संबंध नहीं होता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित में से कौन राज्य की उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत का समर्थन नहीं करता? Henry Mann, Bezhart, R.M. MacIver या कांट? सही जवाब होगा कांट, इसका विकल्प संख्या डी।
आदर्शवादी जर्मन विचारक कांट राज्य की उत्पत्ति रूसो की तरह संविदा के विचार को एक विवेक सम्मत विचार के रूप में मानते हैं। इसका विचार है कि संविदा के द्वारा ही राज्य और व्यक्ति के बीच वास्तविक संबंधों की व्याख्या की जा सकती है। सर हेनरी मैन, बेजहार्ट और मैकाइवर इत्यादि ने राज्य की उत्पत्ति के विकासवादी सिद्धांत को स्वीकार किया है। अगला सवाल है question number 43, physics and politics नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? Walter Bezhart, Sir Henry Mann, R M MacIver या HD Lasswell. सही जवाब होगा विकल्प संख्या ए, वॉल्टर बेजहार्ट, यानी कि वॉल्टर बेजहार्ट की पुस्तक का नाम है फिजिक्स एंड पॉलिटिक्स। राजनीति विज्ञान के आधुनिक उपागम के विकास में अनुभवमूलक अध्ययन के लिए वॉल्टर बेजहार्ट की कृति यानी कि उनकी पुस्तक फिजिक्स एंड पॉलिटिक्स है 1867 विशेष रूप से उल्लेखनीय है। मैकाइवर की पुस्तक the modern state, Sir Henry Mann की पुस्तक, HD Lasswell की पुस्तक साइकोपैथोलॉजी एंड पॉलिटिक्स है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 44, जो लोग स्वतंत्र होने से इनकार करेंगे उन्हें स्वतंत्र होने के लिए बाध्य किया जाएगा, यह किसने कहा था? हीगल ने, रूसो, हिटलर या मुसोलिनी? जो लोग स्वतंत्र होने से इनकार करेंगे उन्हें स्वतंत्र होने के लिए बाध्य किया जाएगा, ऐसा मानना था रूसो का, यानी कि विकल्प आपका इसमें बी सही होगा। रूसो की एक पुस्तक है सोशल कॉन्ट्रैक्ट, उसमें रूसो ने लिखा है कि जो व्यक्ति सामान्य इच्छा का पालन नहीं करेगा उसे सारा समाज आज्ञा पालन के लिए मजबूर करेगा। कहने का मतलब है कि उसे स्वतंत्र होने के लिए बाध्य किया जाएगा। यह स्थिति रूसो के दर्शन में स्वतंत्रता की दुविधा के नाम से जानी जाती है। हीगल ने कहा था कि राज्य धरती पर ईश्वर की शोभा यात्रा है। हिटलर ने कहा व्यक्ति कुछ नहीं है, समाज ही सब कुछ है। और मुसोलिनी कहता है कि राज्य के भीतर सब कुछ, राज्य के बाहर कुछ नहीं, राज्य के विरुद्ध कुछ नहीं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 45, कौन व्यक्ति को नहीं बल्कि परिवार को राज्य की प्राथमिक इकाई मानता है? विकल्प आपके हैं अरस्तु, बोंदा, बर्क और प्रोधो। तो सही जवाब इसमें हो जाएगा बोंदा, विकल्प संख्या बी। बोंदा जो है वो परिवार को राज्य की आधारशिला मानता है, जिसका निर्माण सामान्य संपत्ति के संयुक्तिकरण से होता है और जो एक संप्रभु के विवेकपूर्ण और विधि संगत शासन के अधीन है। अरस्तु राज्य की प्रारंभिक और मूलभूत इकाई जो है वो व्यक्ति को मानता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 46, निम्नलिखित विचारकों में से किसका मत है कि राज्य की स्थापना के लिए भूभाग एक अपरिहार्य तत्व नहीं है? विकल्प आपके हैं मैकियावली, बोंदा, डिग्वी या कार्ल मार्क्स। तो सही जवाब होगा डिग्वी। विकल्प संख्या यहाँ पर आपका सी सही हो जाएगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 47, लोगों की आवाज़ बेतुकी होती है, यह ईश्वर की आवाज़ नहीं हो सकती। ये कथन किसका है? फ्रीमैन का, लॉसवेल का, ब्राइस का, अलेक्जेंडर पोप का। तो सही जवाब होगा अलेक्जेंडर पोप, विकल्प संख्या डी। पोप ने जनमत पर आधारित प्रजातांत्रिक शासन की आलोचना करते हुए कहा था कि लोगों की आवाज़ बेतुकी होती है, यह ईश्वर की आवाज़ कतई नहीं हो सकती। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 48, निम्नलिखित में से कौन आत्मरक्षा के अधिकार को मूल अधिकार मानता है? तो आप विकल्प आपके हैं कार्ल मार्क्स, रूसो, लॉक या हॉब्स। तो आपका इसमें सही जवाब हो जाएगा विकल्प संख्या डी यानी कि हॉब्स। हॉब्स के अनुसार अपने जीवन की रक्षा के लिए ही प्राकृतिक दशा का अंत करने के उद्देश्य से मनुष्यों ने सामाजिक समझौता किया था और राज्य की अधीनता को भी स्वीकार किया। राज्य के बन जाने से शेष का अधिकार समाप्त नहीं हो जाता। क्वेश्चन नंबर 49 में है राज्य की प्रकृति और उत्पत्ति की विवेचना में निम्नलिखित में से किसने संविदा की अवधारणा का प्रयोग नहीं किया है? तो आपके विकल्प हैं ग्रोसियस, हॉब्स, कांट और बेंथम। तो सही जवाब इसमें हो जाएगा विकल्प संख्या डी यानी कि बेंथम। उपयोगितावादी विचारक बेंथम जो है उसने राज्य की उत्पत्ति के संविदा सिद्धांत को अस्वीकार करते हुए उसका बहुत ज़्यादा विरोध किया, जबकि ग्रोसियस, हॉब्स और कांट ने संविदा सिद्धांत की अवधारणा को स्वीकार किया है। रूसो के सामान्य संकल्प और ऑस्टिन के निश्चित सर्वोच्च शक्ति के विचारों में सामंजस्य किसने स्थापित किया? आपके विकल्प हैं ए बेंथम, बी है TH green, सी लास्की और डी हेयक। सही जवाब होगा विकल्प संख्या बी यानी कि TH green. Green के अनुसार स्वभावतः आज्ञा पालन का वास्तविक कारण ये है कि जनता यह विश्वास करती है कि कानून उसकी भलाई के लिए है और संप्रभु शक्ति समाज की सामान्य इच्छा को अभिव्यक्त करती है। तो ये था आपके लिए 50 महत्वपूर्ण सवाल जो आपकी परीक्षाओं के लिए आगामी tgt और pgt परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। इसको एक से दो बार आप सुनते रहें, सारे वीडियोस को आप लगातार देखते रहें और अगर किसी सवाल में, किसी फैक्ट में, किसी तथ्य में आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जो सबसे ऊपर पिंड कमेंट है उसमें आप रिप्लाई करके क्वेश्चन नंबर और अपने डाउट आप उसमें पूछ सकते हैं। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।